हेलो दोस्तों, मैं हूँ सत्येंद्र और स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों, कई लोगों के लिए हेयर्स उनके लुक का एक natural हिस्सा और उनके personality की expression होती है। hair हमारे body को protection provide करते हैं। example के लिए, यह sun rays को हमारे स्कैल्प तक पहुँचने से रोकने में मदद करता है। eyelashes और eyebrows dust,dirt और पसीने को हमारी आँखों से दूर रखती है। यहाँ तक कि हमारे नाक और कान के hair भी germs और other foreign object को दूर रखने में मदद करते हैं। शरीर के हेयर्स हमारे body temperature को कंट्रोल करने में मदद करती है। जब ठंड होती है तो hair खड़े हो जाते हैं, जिससे body द्वारा गर्म की जाने वाली हवा को शरीर के करीब रखा जाता है। body के कुछ जगहों जैसे कि हमारे हाथों की पाम और हमारे पैरों की सोल को छोड़कर hair हमारी शरीर के पूरी सरफेस पर होती है। हमारे body में तीन टाइप के hair पाए जाते हैं, जिसमें लेन्यूगो हेयर्स, वेलस hair और टर्मिनल hair शामिल है। लेन्यूगो हेयर्स वे थिन और सॉफ्ट hair होते हैं जो न्यू बॉर्न बेबी के body पर दिखाई देती है। ये hair जन्म से पहले या इसके कुछ दिनों बाद ही गायब हो जाते हैं। वेलस hair थिन और फाइन hair होते हैं जो आपके शरीर के अधिकांश भाग पर उगते हैं। ये hair आपके body temperature को रेगुलेट करने में मदद करते हैं और आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करते हैं। टर्मिनल hair थिक और कोर्स hair होते हैं जो आपकी स्कल पर उगते हैं और आपकी eyelashes और आईब्रो को बनाते हैं। प्यूबर्टी के बाद टर्मिनल hair आपके फेस, आर्मपिट, प्यूबिक एरिया और चेस्ट पर भी ग्रो करते हैं। आप में ये सारे हेयर्स कितने हैं या आपकी एज और जेंडर पर भी डिपेंड करता है। example के लिए बच्चों के शरीर में ज्यादातर वेलस hair होते हैं। दोस्तों, आइए अब एक hair के structure को डिटेल में जानते हैं। एक hair का टुकड़ा देखने में सिंपल लग सकता है, लेकिन यह body के मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड structure में से एक है। hair दो अलग-अलग structure से बने होते हैं, जिसमें पहला पार्ट जो कि हमारे स्किन लेयर के ऊपर होता है उसे hair shaft कहते हैं और दूसरा पार्ट जो कि स्किन के नीचे होती है इसे hair root या hair फॉलिकल्स कहते हैं। Hair follicle hair को स्कैल्प में एंकर करता है। फॉलिकल के बॉटम पर पैपिला नाम का एक टिश्यू होता है। इसमें कुछ ब्लड वेसल्स होती है। ये hair के ग्रोथ के लिए उनके रूट्स को न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करती है। फॉलिकल्स में जर्मिनल मैट्रिक्स भी होता है, जहां सेल्स नए हेयर्स को प्रोड्यूस करती है। बल्ब hair की रूट में प्रेजेंट एक राउंड structure है जो कि पैपिला और जर्मिनल मैट्रिक्स को कवर करता है। इसमें कई टाइप्स की स्टेम सेल्स होती है जो स्पेशलाइज्ड सेल्स में डेवलप होती है और खुद को रिन्यू कर सकती है। Hair shaft hair का वह भाग होता है जिसे हम देख सकते हैं। एक बार जब hair स्किन के लेयर से आगे बढ़ जाते हैं तो सेल्स लिविंग नहीं रहती। यह केराटिन की तीन लेयर से बना होता है। इसमें इनर लेयर को मेडुला कहा जाता है, मिडिल लेयर को कॉर्टेक्स कहा जाता है। मेडुला और कॉर्टेक्स में पिगमेंट सेल होती है जो बालों को कलर देती है। शाफ्ट के बाहरी लेयर को क्यूटिकल कहा जाता है। हेयर कंडीशनर का यूज इसी कॉर्टेक्स लेयर को साफ करने के लिए किया जाता है।
आइए अब ये जानते हैं कि हमारे हेयर्स कैसे ग्रो करते हैं। हेयर फॉलिकल्स में लगातार नई सेल्स बनती रहती है। ये सेल्स आपस में चिपक जाती है और हार्ड हो जाती है। रिजिड हेयर सेल्स के इस ग्रुप से हेयर्स का पूरा स्ट्रैंड डेवलप होता है। चूँकि न्यू टफ सेल नीचे से बालों से अटैच रहती है, इसीलिए यह धीरे धीरे स्किन से ऊपर आ जाती है। इस तरह आपके सिर पर एक हेयर ईच मंथ लगभग एक सेंटीमीटर की रेट से बढ़ता है। फेशियल हेयर और स्पेशली आईब्रो, eyelashes और बॉडी हेयर स्लोअर रेट से बढ़ते हैं। आपका हेयर स्ट्रेट होगा या कर्ली, ये आपके हेयर के शेप के क्रॉस सेक्शन पर डिपेंड करता है। राउंड हेयर सीधे स्किन से बाहर निकलते हैं। क्रॉस सेक्शन जितना अधिक ओवल होगा, बाल उतने ही कर्ली होंगे। हेयर का कलर हेयर शाफ्ट के क्यूटिकल सेल्स में प्रेजेंट मेलानिन पिगमेंट के अमाउंट पर डिपेंड करता है। यह पर्सन टू पर्सन वेरी करता है और यह जीवन भर बदलता रहता है। लोगों की उम्र बढ़ने के साथ मेलानिन की मात्रा आमतौर पर कम हो जाती है और फिर इसका कलर व्हाइट हो जाता है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों, वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में।